एक 60 साल का आत्मी जिसका मर्टर हो जाता है जब उसकी लाइफ में 34 इयर्स की औरता दिया है इस औरत का एक ज़स्बंड शोलचर भी था आज की मुवी The Human Stain ये एक होलिवोड मुवी है आप अपनी आइडेंटिटी से कितना भी बचना चाहो पर लास्ट में आपको ये कॉट अप कर ही लेती है मुवी में बहुत अच्छा मैसेज हमें दिया गया है तो डारेक्ली स्टार्ट करते है मुवी के लास्ट में सब कुछ चीज़े मैं आपको डेटेल में समझाओंगा तो प्लीज इस वीडियो को लास्ट देखेगा तो चलिए शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें गाड़ी आइस पर चल रहे ही यह दिखता है इस गाड़ी में कॉलमन और फोनिया होते है इनके सामने एक गाड़ी आती है और इनकी गाड़ी आइस में चली जाती है अब मुवी फिर से फ्लैश बैक में स्टार्ट हो जाती है यह जो स्टोरी है यह हम एक राइटर बता रहा है जिसका नाह हुआ था Nathan Nathan के बारे में जैसे मूवी प्रोग्रेस होगी वैसे हम और भी जानेंगे यह स्टोरी है Coleman के बारे में यह अमेरिका में पहला जूद दीन था जिस स्कुल का ओडीन होता है इस स्कुल को बहुत आगे लेकर गया होता है यह सब डिसिप्लिन के दम पर उसने किया होता है अब नेक्सिन में हमें दिखता है कि वो अपने क्लास में पढ़ा रहा होता है पढ़ाने के बाद वो प्रेजेंटी लेता है इसमें कुछ लोग गायब होते है यह इन लोग को Spooks बुलाता है Spooks का मतलब Ghost यह कभी भी इसे दिखते नहीं तो इस कंटेक्स्ट में वो उन्हें Ghost पुकारता है Next में दिखता है कि Colman पर Inquiry बेटी हुई होती है जिन बच्चों को इसने Spooks बुलाया था यह निग्रों थे यह कमेटी उसे कहा रही होती है कि तुमने उसे Spooks बुलाया है निग्रों को Spooks बुलाना यह गलत होता है अगर डिक्शनोनी में देखा जाए तो Spooks का meaning back people होता है और यह कहना गलत होता है Coleman resist है इस वज़े से उसे आप वो निकालने वाले होते है Coleman इसे resist करता है उसे समझाता है कि कैसे हुआ था पर कोई भी उसका मानता नहीं Coleman का एक निगरुई friend होता है जिसने उसे job दिया था है फिर भी इसके side से यह खड़ा नहीं होता इसे कोई भी अब help नहीं कर रहा था Coleman अब अपने college से resign कर देता है और घर पर आता है उसके wife उसे पूछती है कि क्या हुआ क्या है यह जब सब कोच उसे समझाता है तो उसके wife और भी उस पर चिर जाती है Coleman के जो सब friends थे इनके बारे में पूछती है इसे शौक लगता है कि Coleman के कोई भी friend ने उसे help नहीं की थी Coleman नहीं इन सब को hire किया था पर यह सब इसके खिलाफ हो चुके है अब यह school पर case वेगरा डालने वाले थे पर Coleman की wife को यह सहा नहीं जाता उसे hard attack आग आ जाता है और वो ही मर जाती है इसके बाद हमें दीखता है कि बहुत सारा time गुजर जाता है Coleman जहा रहता है तो उसके पास ही woods में Nathan भी रहता है Nathan एक writer था उसका divorce हो जाने के बाद वो woods में आकर रहता है Coleman अकेला में हैसुस करता है तो उसके पास हो आ जाता है Nathan Coleman का ही student है Coleman आकर उसे कहता है यह मुझे बता है कि तुम book लिख रहे हो पर अभी भी तुमारी book complete नहीं हुए है पिजले books तुमारी बहुत ही success थी पर इस बार तुम attack चुके हो Coleman कहता है कि तुम मेरे बारे में लिख सकते हो स्कूल के लोगों ने मुझे किस तरह से अक्यूस्ट किया था और इसकी वज़े से मेरी wife मर गई इन लोगों ने मेरी wife का murder किया है अगर तुम इस बारे में book लिखोगे तो लोग इसे interested होकर बढ़ेंगे Nathan कहता है कि मैं fiction लिखता हो इस तरह की books में नहीं लिखता वो Coleman को कहता है कि तुम भी book लिख सकते हो इसमें कोई भी problem नहीं है वो उसे book लिखने में help भी करने माला होता है Coleman और Nathan दोनों अकेले हैं तो इसी वज़े से अब यह दोनों friends बन जाते हैं यह games खेलते हैं, drink करते हैं बहुत अच्छी friendship इनकी हो जाती है Nathan फिर उसके बारे में हमें बता रहा होता है यहां में पता चलता है कि Nathan को cancer है उसका cancer कभी वापस आ सकता है तो इसी वज़े से वो सब दुनिया से दूर यहां एक woods में आकर रह रहा है उसे सब लोग के expectations से दूर रहना होता है अब दो-तिन मेने गुजर जाते हैं और Coleman ने अपनी book complete कर लिए होती है वो से लगता है कि यह बहुत ही घटिया book है इसमें वो पागल आदमी की तरह लग रहा है तो यह book वो Nathan के पास ला कर देता है यह कहता है कि अगर तुम इससे फिर से अच्छे से लिखोगे तो अच्छे से बन सकती है इस book में उसने अपने love letters भी add की होते है इन 1948 में जब college में था उस दीन के यह love letters थे वो एक लड़की से pair करता था अब Coleman की जो love story है यह में दिखाई जाती है जिस लड़की से वो pair करता था इसका नाम Stina था Stina और EA दोनों library में मिले थे उसे बात Coleman उसे बात करने लग गया और अपने room में उसे invite किया Coleman को fight करना अच्छा लगता है यह उस Stina को कहता है Coleman कहता है कि मुझे misjudge मत करो यह कुछ strength के बारे में नहीं है Fighting जो होती है कोन कितना smart है इसके बारे में होती है Stina कहती है तुम्हें क्या लगता है कि मैं अच्छी boxer बन सकती हूँ Coleman इसके लिए हा कहता है यह उसे boxing के सिकरनी है यह उसे सिखा रहा होता है इन दोनों में नजदी के बढ़ जाती है और एक दूसरे के साथ ही intimate हो जाते है अब मैं फिर से present दिखाये गया है Coleman और Nathan रात में बात ही कर रहे होते है Coleman Nathan को कह रहा होता है कि मुझे कभी मरना नहीं है मननी की idea मुझे बहुत ही गटिया लग रही है Coleman का आज mood बहुत ही अच्छा होता है वो grammar form पर एक music लगाता है और वो Nathan के साथ dance करने लग जाता है Coleman आज बहुत ही जादा ही खुश होता है तो Nathan पुछता है कि हो क्या रहा है Coleman कहता है कि मेरा affair चल रहा है आज कल मैं 34 years की औरत के साथ हो उसे जिन्दगी के बहुत ही मज़े आ रहे है Nathan पुछता है कि तुम उसे मिले कैसे Coleman फिर पता था है कि वो उसे कैसे मिला था Coleman एक store में कुछ खरीद रहा था उसे वहाँ फोनिया मिली थी उसने फोनिया को notice किया था और उसके बाद वो वहाँ से चला गया था आगे वो आ गया तब उसे पता चला कि फोनिया के गाड़ी बन बढ़ चुकी है उसे लिफ उसने दी फोनिया क्या करती है जब उसके बारे में वो पूछता है तो फोनिया कहती है कि वो मिल्क डेरी में काम करती है इस डेरी पर ही Coleman उसे छोट रहा होता है जब उसे free time मिलता है तो Coleman के ही college में वो janitor का काम करती है Coleman जब उसे घर चोड़ देता है तो पूछती है कि क्या तुमें अंदर आना है Coleman कहता है कि मेरी wife मर जाने के बाद मैं किसी भी औरत के पास नहीं आया हूँ फोनिया कहती है कि तुम अगर sympathy टुण रहे होंगे तो हो में तुमें नहीं देने वाली वो उसके साथ casual relationship रगना जाती है वो फिर गाड़ी से उतर कर अंदर जड़ी जाती है Coleman भी ज़रा सोचता है और उपर चला जाता है उपर जाने के बाद फोनिया अपने बेड़ पर निउड सोई हुई होती है इसके बाद यह दोनों intimate हो जाते है राद में फोनिया उसे निखल जाने के लिए कहती है वो कहती है कि यह personal नहीं है वर इनकी relationship बहुत ही उसे casual चाहिए यह उसे यह भी कहती है कि उसे पता नहीं है कि वो इससे फिर से मिलेगी या नहीं निक्सिन में Coleman उसे college से लेने के लिए जाता है college में Coleman की कलिक होती है यह वो देख लेती है राद में जब यह दोनों intimate हो जाती है तो Coleman उसे पूछता है तुम्हारे mind में चल क्या रहा है फोनिया उसे कहती है कि मेरे mind में मंद कुसो हमें यह relationship सिर्फ casual रेखनी चाहिए Coleman मार नहीं रहा होता तो एक question answer करने लग जाते है Coleman से पूछता है एक बुड़े आत्मी के साथ होना यह तुम्हें कैसे लग रहा है यह थी है कि कोई भी surprises मुझे नहीं मिल रहे है इसके लिए perfect होता है Coleman उसे उसकी life के story पुछता है यह पहले बता नहीं रहे होती पर कह देती है यह बहुत ही अमीर थी इसके फादर मरने के बाद इसके मदर ने दूसरी शादी कर ली इसके family में abuse होती थी इसी वज़े से एक घर छोड़ कर चली गी इसे बाद वो कभी एक प्लेस पर नहीं रूकी थी फॉनिया किसी भी चीज के बारे में जादा सोचना नहीं चाहती इसी वज़े से हर जगा से वो भगती रहती है जहाभी उसे job मिल जाए वहाँ वो job कर ली थी है अलग टाउन में वो चली जाती है और इसी थरा से वो जीती रहती है यह दोनों इस दूसरे के साथ होते है तब फॉनिया को कोज आवाज सुना देती है यह कहती है कि मेरा एक सस्बंड है यह आर्मी में था यह हमेशा मेरा पीछा करता रहता है यह आप पागल हो चुका है और जब हम मैरीड थे तो मुझे मारा भी करता था कॉलमनों से कहता है कि वहाँ कोई भी नहीं है उसे कोई भी आवाज सुना यह नहीं दे रही हुती नेकसिन में फॉनिया का एक सस्बंड हमीं दिखाई देता है उसकी इंटर्व्यू चल रही हुती है फॉनिया को मारता था और अब्यूस करता था इसे वज़े से मेंटल हॉस्पिटल में अब हो है उससे एक साइकोलाजिस बात करी है उससे जब पूझा जाता है कि क्या उसने अपनी वाइफ को भी मारा था तो इससे वो डिनाय कर देता है वो कहता है कि कभी भी मैंने उसे हाथ नहीं लगाया था उसे हमारे बच्चे मिल जाए इसे वज़े से उसने सब साजिस रजी थी ये केरफुल नहीं रही और उसने अपने बच्चों को ही माल डाला इसके बाद कॉल्मन और फॉनिया एक रेस्टॉरंट में आयोये में दिखते है फॉनिया इस रेस्टॉरंट में बहुती अनकम्फट बेवल होती है कॉल्मन फॉनिया को नेतन से मिलाना चाता है जब नेतन वहां आता है तो फॉनिया उस पर itel चाती है वहाँ से गुसे में ही कार में आकर बैठ जाती है कॉल्मन भी उसके पीछे-पीचे कार में आ जाता है फोनिया उसे कहती है कि रेस्टोरंट बहुत ही फैंसी है मैं एक जानिटर हूँ, मैं डेरी में काम करती हूँ हम दोनों का कही भी तालमेल नहीं है तुम्हारे फ्रेंट से तुम मुझे मिलवाना चाते थे पर तुम्हारे फ्रेंट से तुम क्या कहोगे सब को एक गलत ही लगेगा कोई भी हमें एकसेप नहीं करने माला फोनिया कहती है कि तुम्हें मुझे अब जाने देना चाहिए वो उससे ब्रेकप कर रही होती है कोल्मन उसे कहता है कि मैं नहीं होने दे सकता मैं तुम्हें छोड़ नहीं सकता रात में हम देखते है कि कोल्मन फॉनिया की यहां सोया हुआ होता है तभी फॉनिया के एक सस्पन भाहा जाता है यहां आकर बहुत ही आवाज ही कर रहा होता है काड़ी के हौंस बजा रहा होता है कॉल्मन इस पर चिर जाता है और दंडा लेकर बाहरा जाता है वो फॉनिया को घर लेकर जाना चाहता है फॉनिया ने अल्रेडी पुलिस को बुलवाय होता है पुलिस उसे जब लेकर जा रहे होती है तो फॉनिया को मर्डर बूलाता है जब फॉनिया और कॉलमन अंदर आते है तो फॉनिया उसके बच्चों के बारे में उसे कहती है वो अपने बच्चों की चीज़े उसे दिखाती है कहती है कि मेरे बच्चे बर जाने के बाद इन चीज़ों का मुझे क्या करना है मुझे समझ में नहीं आता यह बहुत ही दुख में होती है यह रोते रोते हैं यह सब कोछ कह रही होती है यह कहती है कि विंटर था और मैंने फायर प्लेस चलाया था उसकी शिल्ड उससे गीर गई थी, उसी वज़े से पुरा घर जल गया था इसमें उसके बच्चे भी मर गए, इसके एकस हजबन को यह सब पता है इसी वज़े से उसे मर्डर रही बुलाता है और नेकस दिन में हम देखते हैं कि कॉल्मन को एक लेटर मिलता है इसमें उसकी एकस कलीग ने लिखा होता है कि उसे पता है कि वो आप क्या कर रहा है फोनियां के साथ उसका अफेर चल रहा है और वो जैनिटर है वो उसका फायदा उठा रहा है उसके एक केस कर सकते हैं इसा इस लेटर में लिखा होता है Coleman फिर उसके lawyer के पास आया हुआ में दिखता है उसका lawyer उसे salah दे रहोता है वो कहता है यह एक janitor है इसके बारे में तुम्हें कुछ भी पता नहीं है यह society कभी भी तुम्हें accept नहीं कर पाएगी इस relationship में बहुत सारे problems आएंगे और यह worth it भी नहीं होगा अगर इस town के लोगों के खिलाब गया तो इसका जीना वो खराब कर सकते है Coleman को इससला पसंद नहीं आती अपने lawyer को भी fire कर देता है अब हैं फिर से young Coleman दिखाया गया है Coleman जब fighting करता था तो उसके professor ने उसे कहा था कि fighting तुम करते हो तो तुम्हें अच्छे से scholarship मिल सकती है Coleman का interview तब होने वाला था तब उसके teacher ने उसे कहा कि तुम्हाई जो cast जगे रहे है या किसी को भी मत बताना Coleman जब घर आता है तो मैं पता चलता है कि Coleman खुद ही निग्रो है इनकी family में Coleman एक anomaly है Coleman lag है तो फिर भी इसकी skin white है Movie के first में हमें बता जाता है कि ये Jew है Jew होने की identity इसने ले ली है या जब घर पर आता है तो ये सब dinner कर रहे होते है Coleman के फादर को अच्छा नहीं लगता कि ये fight करता है उसके फादर उसे कहते है कि अब तो फाइटिंग मेंगरा सब कुछ बन कर दोगे तो आक्सपर्ण में जाने वाले हो उसके फादर बहुत strict होते है उसके फादर जो उसे कहते है वो ही उससे करना पड़ता है इसके फादर एक train में काम करते है इस train में वो जब सरु कर रहे होते है तब ही इन्हें heart attack आजाता है और ये मर जाते है कॉल्मन फिर अपने मदर से कहता है कि ये मेरी life है मुझे क्या करना चाहिए ये मुझे decide करना होगा वो आक्सपर्ण में नहीं जाना चाता आक्सपर्ण में हमेशा निग्रो लोगों के लिए बात ही की जाती है उनके rights के लिए लड़ा जाता है कॉल्मन कहता है कि मैं कभी भी political इंसान नहीं था मैं इन सब में फसना नहीं चाता वो एक normal आदमी की तरह एक अच्छे से life जीना चाता है उपनी मदर को कहता है कि मैं आक्सपर्ण में नहीं जाने वाला यह मेरी life है प्लीज मुझे decide करने दो इसकी मदर कहती है यह तुम से argue नहीं करने वाली इसकी मदर को दूख होता है पर इसे वो accept कर लेती है अपनी education complete करने के बाद कॉल्मन आर्मी में चला जाता है आर्मी में भी वो Jew है इस तरह से वो लिखता है इस वाज़े से इसकी identity अब पूरी तरह कैसे बदल चुकी है प्रेजेंट में Nathan कॉल्मन से मिलने के लिए आया होता है वो उसे समझा रहा होता है यह जो तुम्हाई relationship है यह गलत है फॉनिया का एक्सस्बंड बहुत ही dangerous है वो तुम्हें hurt कर सकता है कॉल्मन कहता है कि वो मरने से नहीं डरता उसे उसकी जो life अब है यह बहुत ही अच्छी लगती है नेतन कहता है कि लोग तुम्हारे बारे में बात करने लग गए है वो कह रहे है कि तुमने फॉनिया को प्रेगनन कर लिया है कॉल्मन को लगता है कि नेतन उसे अक्यूस कर रहा है नेतन कहता है तुम्हारा एक अच्छा फ्रेंड हो एक फ्रेंड की तरह ही मुझे तुमसे बात करनी है कॉलमनों से कहता है कि यह मेरे लाइफ खा लाश्ट लव है इसके बाद में कभी मुझे इंटिमी से मिलने नहीं वाली यह कहकर यहां से चला जाता है इसके बाद हमें फिर सही यंग कोलमन दिखाया जाता है अब ये आर्मी से आ चुका है पर अब भी भी वो स्टीना के साथ है इन दोनों की रिलेशनशिप अब अच्छी तरह किसे डेवलोप हो चुकी है स्टीना इनसेक्योर हो रही होती है कि क्या ये रिलेशनशिप कभी आगे बढ़ेगी तो इसी वज़े से अब वो उसे अपनी फैमिली से मिलाना चाता है स्टीना अप बहुत ही खुश होती है स्टीना को पता नहीं होता है कि कॉल्मन ब्लैक है जब उसकी मदर से उसे मिलवानी के लिए लेकर जाता है तो उससे बहुत ही oncomfortable मैसूस होता है उसकी मदर से वो अच्छे से बात करती है बज़े पे ट्रेन से वापस आ रहे होते है तो है रोने लग जाती है इसकी फैमिली कभी भी इन दोनों की रिलेशन्शिप को एकसेप्ट नहीं कर पाएगी और इसके लिए बहुत ही हार्ट होता है इसे वज़े से अब इसके साथ रिलेशन्शिप नहीं रखना चाहती कॉलमन फिर सब उसका गुस्सा अपने फाइटी में निकालता है वो एक निग्रो से ही लड़ रहा होता है इस वो बहुत मारता है उसका प्रोफेसर कहता है कि वो गिर चुका था तो यह उसके इतना मारने की ज़रूरत नहीं थी यह कहता है कि निग्रो को मारने के लिए मुझे किसी की डाट पड़े यह मुझे अच्छा नहीं लगता यह खोदी निग्रो है पर यह अब भिद्वाओ करने लग जाता है यह कुछ अलग है ऐसा वो प्रिटेंड करता है अब यह फिर से बेजन दिखाया जाता है कॉल्मन और फॉनिया की जो रिलेशन्शिप है यह अब नेक्स लेवल पर जाती है फॉनिया कभी भी उसके साथ रात में नहीं रूखती पर अब यह उसके साथ रुखने लग चुकी है अब यह रिलेशन्शिप नेक्स लेवल पर जा रही है तो फॉनिया को डर लगने लग जाता है जब कॉल्मन उसके जॉब के बारे में बात कर रहा है तो उस पर वो चीट जाती है वो कहीती है कि हमेशा तुम तुमारे बारे में बात करती रहते हो तुमारे साथ जो हूआ है यह कोई बड़ी tragedy नहीं हुए है वो फिर उसके साथ क्या गलत हुआ है इसके बारे में बात करती है कॉल्मन से fight ले लिती है और वहाँ से वा चली जाती है वो रोड से चलती जाती है और एक बर्ट हाउस पर आ जाती है एक कववा उसे यहाँ पसन आता है इसके बारे में जो पुछती है तो शौप ओनर कहती है कि इस कववा कभी भी बाहर उड़ नहीं सकता यह जब छोटा था तो उसे एक केज में ही है इसी वज़े से इसे उड़ना के से पता नहीं है जब बाहर जाता है तो दुसरे कववे उसे मारने लग जाते है फौनिया इस कववे से रिलेट कर पाती है यह कही थी कि जब मेरे बच्चे मर गए थे तो मैंने अपनी मदर को कॉल किया था उसकी मदर ने उसे पहचानने से इंकार कर दिया था जिस तरह से कववा अपनी आइडेंटिटी खो चुका है उसी तरह से अपनी आइडेंटिटी यह भी खो चुकी है इसे क्या करना है यह समझ में नहीं आता इसे अब बुरा लगता है इसे life में एक अच्छा chance मिला है कि Coleman के साथ एक अच्छी life जी सकती है अब फिर से Coleman के पास आ जाती है इसे वो sorry केती है Coleman भी उसे माफ कर देता है उसे हग करती है और कहती ही कि वो pregnant है इसके बाद हमें दिखता है कि दोनों गाड़ी से जा रहे होते है और इनका accident हो जाता है यहाँ फौनिया का husband भी था नेतन फिर हम से बात करता है वो जब पता है कि यह accident नहीं था यह करवाय गया था अब Coleman और फौनिया दोनों मर चुके है फौनिया के husband से बात की जाती है इससे जब inquiry होती है तो यह सब मना कर देता है यह कहता है कि मेरा इन सब से कोई भी सम्मण नहीं है इसे के खिराब कोई भी evidence भी नहीं होते तो इससे छोड़ दिया जाता है इसके बाद हमें Coleman का memorial दिखता है उसके जो सब कलिक्स थे अब इने बहुत ही दुख हो रहा होता है यह कहते है कि हमने जो किया था गलत किया था हमें अपने friend को support करना चाहिए था मरने के बाद Coleman के आरोप खतम हो चुके है Coleman का जो memorial चल रहा था है तो Coleman की sister वहा थी है Nathan जब इसे देखता है तो इस समझ नहीं पाता Coleman की sister black कैसे हो सकती है यह फिर उसे Coleman के बारे में सब कुछ बता देती है हमें फिर Coleman का एक pass का scene दिखाया जाता है वो अपनी mother के पास आ चुका है Coleman की जो wife थी वो से आफ वो मिल चुका है वो अपनी mother के पास आता है और कहता है कि मेरे parents date है ऐसा मैंने उसे बताया है अगर इसे भी पता चल गया कि Coleman black है तो इनकी relationship में problem आ सकता है इसी वज़े से अपने father और mother date है इसी तरह से वो बताता है उसी mother कहती है कैसा कैसे तुम कर सकते हो हम दोनों के बारे में थीक था पर तुमारे brother sister इनके बारे में भी तुम नहीं बताओगे कोई भी contact नहीं बनाऊंगे सिर्फ उसकी mother की यही इच्छा होती है मदर फिर सोचती है और पूछती है क्या तुम बच्चे भी नहीं होने दोगे Coleman की जीन्स तो अभी भी निग्रोई है तो अगर उसके बच्चे भी black आ गए तो बहुत ही problem हो सकती है Coleman ने अपनी मदर से इस तरह से बात की थी तो उसका ब्रदर उसे मिलने के लिए आता है उससे कहता है कभी भी तू मुझे अब दिखना मत मदर के पास कभी भी मत आना Coleman की मदर Coleman को याद करते करती ही मर गई वो कभी भी उसे मिलने के लिए ने आया यह सब चीजे Coleman की सिस्टर अब Nathan को बता रही होती है वो इस पर हस रही होती है यह कहती है कि जो इलजाम Coleman पे थे यह बहुत ही घटिया थे Coleman निग्रो था और इससे वो भागता रहता था और लास्ट में इसने उसे कॉट अप कर ही लिया इसी वज़े से उसका पूरा करियर खतम हो चुका था Coleman अगर चाहता तो अपने चार्जेस वो ड्रॉप कर सकता था अपनी आइडेंटिटी अगर कलिक्स को उसने बता दी होती तो उस पर यह चार्जेस नहीं लगते है Nathan हम से कहता है कि अब मैं Coleman के बारे में फिशिंग कर रहा होता है Nathan कहता है कि बहुत ब्यूटिफुल स्पॉर्ट है फोनिया का हस्बन कहता है इसके बारे में किसी को भी पता नहीं है यह अब एक दूसरे से सार्कैस्टिकली बात कर रहे होते है फोनिया के हस्बन को फिश नहीं मिल रहे होते मैं जब वापस आया तुमी जिस तरह से बरताव ग़र आ था उसी वज़े से मेरी मैरेश चुट गई थी फोनिया का husband पूछता है किस तरह के लोगों के बारे में तुम लिखते हो Nathan कहता है कि तुम जैसे लोगों के बारे में लिखता हो नेतने सज़ता रहा होता है कि इसे पता है कि इसने फोनिया और कोल्मन को मारा है फोनिया का हस्बन फिर कहता है कि तुम वोट्स में रहते हो न यानि कि उसका पता उसे पता है यह कभी भी आकर उसे मार सकता है ये फिरूट जाता है, इसके पास एक आयन का एकूपमेंट होता है इससे में इस आइस में एक बड़ा सा होल बना सकता हूँ फिश लाइट देखने के लिए उपर आजाते है, इसे में फिशिंग करता हूँ अंदर बहुत ये dark होता है इसे वज़े से fish उपर आते हैं इसका मतलब इसे धमके दे रहा होता है कि अभी के अभी वो इसे यहाँ मार सकता है अंदर बहुत ये dark है और ये lake भी frozen है तो कोई भी उसके body ढूण नहीं पाएगा अब ये कहता है कि ये मेरे fishing करने का secret spot है अगर को indirectly बोल रहा होता है नेथन अपनी life के लिए डरता है और कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे लिए important है मैं तुम्हारे इस secret place के बारे में किसी को बहुत नहीं बताऊंगा नेथन फिर यहाँ से चला जाता है यहां में पता चल जाता है कि फौनिया के husband नहीं फौनिया औ कब तक तुम भागते रहोगे कोलमन हमेशा अपनी life से भागता है रहा कभी उसे family का जो पैर होता है यह नहीं मिल पाया अगर वो अपने आपको accept कर लेता तो अपनी family के साथ हो रह सकता था उसकी mother, brother, sister इन सब को accept करकर अपनी wife के साथ उनके साथ हो रह सकता था अगर उसके बच्चे निग्रो आए तो उस पर सवाल उट सकते थे इसी वज़े से कभी भी उसने अपने लिए बच्चे भी नहीं होने दिये वो आखिर तक अपनी identity से भागता रहा पर फिर भी उस पर जो charges लगे यह वो निग्रो बुलाने के लिए ही लगे थे इसका मतलब है अगर व कभी भी एक दूसरी को छोड़ना नहीं चाहते थे इस बार फॉनिया के पास ने उसे जकड लिया फॉनिया के husband नहीं इन दोनों को मार दिया हम जो है हमारी family जो है इन सब को हमें accept करना चाहिए हम हमारे खुद के acceptance से ही खुश रह सकते है इस message के साथ यह movie end हो जाती है अगर